यह बात उन दिनों की है जब स्री राम का अस्सु मेग यगी चल रहा था। श्री राम के अनुज सत्रगन के नेतरत्व में असंक बीरों की सेना सारे पृर्देश को बीजित करती जा रही थी। यग का अशु पिर्देश पिर्देश जा रहा था इस किरम में कई राजाओं के द्वारा यग का घोड़ा पकड़ा गया लेकिन अयोध्या की सेना के आगे उन्हें जुकना पड़ा। सत्रगन के अलाबा सेना में हनुमान शुग्रीव और भरत पुत्र पुसकल सहत कई महारती उपस्ति थे जिने जीतना देवताओं के लिए भी संभव नहीं था। कई जगह भिरमड करने के बाद यग का घोड़ा देवपुर पहुंचा जहां राजा बीरमड का राज था। राजा बीरमड अतिकरम निष्ट तथा सिरीराम एबम महादेव के अनन्य भक्त थे। उनके दो पुत्र रुकमांगद तथा सुबगद बीरों में स्रिष्ट थे। राजा बीरमड के भाई बीर सिंग भी एक महा रथी थे। राजा बीरमड ने भगवान संकर की तपस्या कर उन्हें पिरसन किया था और महादेव ने उन्हें उनकी और उनके पूरे राज की रच्छा का बरदान दिया था। महादेव के द्वारा रच्छित होने के कारण कोई भी उनके राज पर आकर्मड करने का साहस नहीं करता था। जब अस्व उनके राज में पहुंचा तो राजा बीरमड के पुत्र रुकमांगद ने उसे बंदी बना लिया और अयोध्या के सैनिकों से कहा कि यग का उनके पास है। इसलिए बे जाकर सत्रगन से कहें कि विद्वत यूद कर वो अपना अस्व छुडा लें। जब रुकमांगद ने ये सूचना अपने पिता को दी तो वो बड़े चिंतित हुए और अपने पुत्र से कहा कि अनजाने में तुमने स्री राम के एग का पकड़ लिया है। स्री राम हमारे मित्र हैं और उनसे सतुरता करने का कोई औचित नहीं है। इसलिए तुम एग का घोड़ा बापस लोटा आओ। इस पर रुकमांगद ने कहा कि है पिता स्री मैंने तो उन्हें युद्ध की चुनोती भी दे दी है। अथा अब उन्हें बिना युद्ध के अस लोटाना हमारा और उनका दोनों का अपमान होगा। अब तो जो हो गया है उसे बदला नहीं जा सकता। इसलिए आप मुझे युद्ध की आग्या दें। पुत्र की बात सुनकर बीरमड ने उसे सेना सुसचित करने की आग्या दे दी। राजा बीर रुकमांगद तथा सुवांगद के साथ पिसास सेना लेकर युद्ध छेतर में आ गई। इधर जब सत्रुगन को सूचना मिली कि उनके यग का घोड़ा बंदी बना लिया गया है तो वो बहुत क्रोधित हुए एबम अपनी पूरी सेना के साथ युद्ध के लिए युद छेतर में आ गई। उन्होंने पूछा कि उनकी सेना से कौन असु को छुड़ाएगा तो भरत पुत्र पुसकल ने कहा कि तात्सिरी आप चिंता ना करें आपके आसीरबाद और श्रीराम के प्रताब से मैं आज ही इन सवी योध्धाओं को मार कर असु को मुक्त करता हूँ बे दोनों इस प्रकार बात कर रहे थे कि पवन सुत हनुमान ने कहा कि राजा बीरमड के राज पर आकरमड करना स्वयम परम पिता भ्रमा के लिए भी कठिन है। अथा उचित यही होगा कि पहले हमें बात चीत द्वारा राजा बीरमड को समझाना चाहिए और अगर हम ना समझा पाए तो हमें स्री राम को सूचित करना चाहिए राजा बीरमड स्री राम का बहुत आदर करते हैं इसलिए बे उनकी बात नहीं टाल पाएंगे। हनुमान की बात सुनकर स्री सत्रुगन बोले कि हमारे रहते अगर स्री राम को युद भूमी में आना पड़े ये हमा अरे लिए अतियंत लज्जा की बात है अब जो भी हो हमें युद तो करना ही पड़ेगा ये कहकर बे सेना सहत युद भूमी में पहुँच गई भयानक युद छिड़ गया भरत पुत्र पुषकल सीधा जाकर राजा बीरमड से भिड़ गया दोनों अतलुनिये बीर थे ब उकमांगद और सुभांगद ने सत्रगन पर धावा बोल दिया पुषकल और बीरमड में बड़ा घमासान युद हुआ अंत में पुषकल ने बीरमड पर आठ नाराच बाड़ों से बार किया इस बार को राजा बीरमड से नहीं पाए और मूर्चित होकर अपने रथ पर ग पर बार किया इससे बीर सिंग रक्त बमन करते हुए मूर्चित हो गई उधर शिरी सत्रगन और राजा बीरमड के पुत्रों में असाधारण यूद चल रहा था अंत में कोई चारा ना देखकर सत्रगन ने दोनों भाईयों को नांग पास में बांध दिया अपनी विजय द देखा के उनकी सेना हार के कगार पर है ये देखकर उन्होंने भगवान रूद्र का इसमरड किया महादेव ने अपने भक्त को मुसीबत में जानकर बीर भद्र के नेतरत में नंदी भ्रगी सहत सारे गड़ों को युद छेतर में भेज दिया महाकाल के सारे अनुचर उनकी जैजय कार करते हुए अयोध्या की सेना पर तूट पड़े सत्रगन हनुमान और सारे लोगों को लगा के जैसे पिरले आ गया हो जब उन्होंने भयानक मुखबाले रूद्रा बतार बीर भद्र नंदी भ्रगी सहत महादेव की सेना को देखा तो सारे सैनिक भैसे कांप उठे सत्रगन ने हनुमान से कहा कि जिस बीर भद्र ने बात ही बात में दच प्रजापती का मस्तक काट डाला था और जो तेज और समता में स्वयम महाकाल के समान है उसे युध में कैसे हराया जा सकता है ये सुनकर पुसकल ने कहा कि है तात्सिरी आप दुखी मत हो अब तो जो भी हो हमें युध तो करना ही पड़ेगा ये कहते हुए पुसकल बीर भद्र से हनुमान नंदी से और सत्रगन भरगी से जा भिड़े पुसकल ने अपने सारे दिव्यास्त्रों का प्रियोग बीर भद्र पर कर दिया लेकिन बीर भद्र ने बात ही बात में उसे काट दिया उन्होंने पुसकल से कहा कि हे बालक अभी तुम्हारी आयू मृत्य को प्राप्त होने की नहीं हुई है इसलिए युध छेतर से हट ज उसी समय पुसकल ने बीर भद्र पर सक्ती से प्रहार किया जो सीधे उसके मरम इस्तान पर जाकर लगा इसके बाद बीर भद्र ने क्रोध से थराते हुए एक तिर्शूल से पुसकल का मस्तक काट लिया और भयानक सींग नाद किया उधर भिरगी आद गड़ों ने सत्रगन पर भयानक आकर्मण कर दिया अंत में भिरगी ने महादेव के दिये पास में सत्रगन को बांध दिया हनुमान अपनी पूरी सक्ती से नंदी से युद्ध कर रहे थे उन दोनों ने ऐसा युद्ध किया जैसा पहले किसी ने नहीं किया था दोनों स्रीराम के भक्त थे और महादेव के तेज से उत्पन हुए थे काफी देर लड़ने के बाद कोई और उपाय ना देखकर नंदी ने सिवास्त्र का प्रियोग कर हनुमान को पराभूत कर दिया अयोध्या के सेना की हार देखकर राजा बीरमड की सेना में जवरदस्त उत्सा आ गया और बेबाकी बचे सैनकों पर तूट पड़े ये देखकर हनुमान ने सत्रगन से कहा कि मैंने आप से पहले ही कहा था कि ये नगरी महाकाल द्वारा रच्छित है लेकिन आपने मेरी बात नहीं मानी अब इस संकट से बचाओ का एक ही उपाय है कि हम सब सिरी राम को याद करें ऐसा सुनते ही सारे सैनक सत्रगन पुसकल एबम हनुमान सहत सिरी राम को याद करने लगे अपने भक्तों की पुकार सुनकर सिरी राम ततकाल ही लच्छिमड और भरत के साथ बहां आ गई अपने पिरभू को आया देख सभी हरसित हो गए एबम सब को ये विश्वास हो गया कि अब हमारी विजय निश्चित है सिरी राम के आने पर जैसे पूरी सेना में प्राड का संचार हो गया सिरी राम ने सबसे पहले सत्रगन को मुक्त कराया और उधर लच्छिमड ने हनुमान को मुक्त करा दिया जब सिरी राम लच्छिमड और भरत ने देखा कि पुसकल मृति को प्राप्त हो चुके हैं तो उन्हें बड़ा दुख हुआ भरत तो सोक में मूर्चित हो गए सिरी राम ने कुरोध में आकर बीर भदर से कहा कि तुमने जिस प्रिकार पुसकल का बद किया है उसी प्रिकार अब अपने जीवन का भी अंत समझो ऐसा कहते हुए सिरी राम ने सारी सेना के साथ सिव गड़ों पर धावा बोल दिया जल्द ही उन्हें ये पता चल गया कि सिव गड़ों पर साधारड अस्त्र बेगार हैं इसलिए उन्होंने महरस विश्वा मित्र द्वारा प्रदान किये दिब्यास्तरों से बीर भदर और नंदी सेत सारी सेना को बिदीर्ड कर दिया सिरी राम के प्रताप से पार ना पाते हुए सारे गड़ों ने एक स्वर में महादेव का आभान करना सुरू कर दिया जब महादेव ने देखा कि उनकी सेना बड़े कस्ट में है तो बेश्वयम युद छेत्र में प्रिकट जब महाकाल ने युद छेत्र में प्रवेश किया तो उनके तेज से स्री राम की सारी सेना मूर्षित हो गई जब स्री राम ने देखा कि स्वयम महादेव रड़ छेत्र में आए हैं तो उन्होंने अस्त्र त्याकर भगवान रूद्र को डंडबत प्रडाम किया और उनकी उन्होंने महाकाल की इस्त्ति करते हुए कहा कि है सारे ब्रहमान्ड के स्वामी आपके ही प्रताप से मैंने महापराकर्मी रावड का बद किया आप स्वयम जोतिर लिंग में पधारे हमारा जो भी बल है वो भी आपके आसीरबाद के फलसरूप ही है ये जो अस्सुमेग य इच्छा से ही हो रहा है इसलिए हम पर किरपा करें और इस युद्ध का अंत करें ये सुनकर भगवान रूद्र बोले के हे राम आप स्वयम बिश्डू के दूसरे रूप हैं मेरी आप से युद्ध करने की कोई इच्छा नहीं है फिर भी चूंक मैंने अपने भक्त बीर मड को उसकी रच्छा का बरदान दिया है इसलिए मैं इस युद्ध से पीछे नहीं हट सकता अथा संकोच छोड़कर आप युद्ध करें श्री राम ने इसे महाकाल की आग्या मानकर युद्ध शुरू किया दोनों में महान युद्ध छिड़ गया जिसे देखने देवता लो ने पस्पता अस्त्र का संधान किया और भगवान सिफ से बोले के है प्रभू आपने ही मुझे ये बरदान दिया है कि आपके द्वारा प्रदत इस अस्त्र से तिरलोक में कोई पराजित हुए बिना नहीं रह सकता इसलिए है महादेव आपकी आगया और इच्छा से मैं इ ये कहते हुए श्री राम ने बो महान दिव्यास्त्र भगवान सिफ पर चला दिया बो अस्त्र सीधा महादेव के हिर्दय इस्तल में समा गया और भगवान रूद्र इससे संतुस्ट हो गई उन्होंने प्रसनता पूरवक श्री राम से कहा कि आपने युद्ध में मुझे स पुत्र पुषकल के साथ असंक योध्धा बीर गति को प्राप्त हो गई हैं उन्हें किर्पया जीवन दान दीजिए महादेव ने मुस्कराते हुए तथास्तु कहा और पुषकल समेत दोनों और के सारे योध्धाओं को जीवित कर दिया इसके बाद उनकी आगया से राज सत्तुर गन के साथ आगे चल दिये